चलिए आज पढ़ते हैं lecture number nine. Lecture number nine single candlestick pattern को हम लोग पढ़ चुके थे। सिंगल Candlestick Pattern को हम लोग पढ़ चुके थे। अब ये टॉपिक है डबल Candlestick Pattern के बारे में, ठीक है। पहला है engulfing pattern. ये जितना भी है वो डबल कैंडलस्टिक, मतलब एक कैंडलस्टिक होगा, एक कैंडलस्टिक होगा यहाँ पे, उसके बाद फिर एक और कैंडलस्टिक होगा, मतलब डबल Candlestick Pattern के बारे में। पहला आज का टॉपिक हम लोग पढ़ते हैं engulfing pattern के बारे में। Engulfing pattern के बारे में चलिए देखते हैं, उसके बाद हरामी के बारे में पढ़ेंगे। Engulfing pattern मतलब इनगल्फ मतलब होता है खाना, जैसे कि ये एक जानवर है, ये एक जानवर है, ये इनगल्फ कर गया एक छोटा जानवर को, ये छोटा जानवर को इनगल्फ कर गया मतलब खा गया। मान लेते हैं, देखिए आपके, आपके लिए मैं इसको अच्छे से बना देता हूँ। ये देखिए एक जानवर है, ये रेड है, ये जानवर कैसा है, रेड है। अब देखिए इनगल्फ अगर कर गया, ग्रीन कैंडल को ये अगर खा लिया, ग्रीन कैंडल को अगर ये खा लिया, इनगल्फ कर लिया, तो market क्या होगा, डाउन ट्रेंड में चला जाएगा, डाउन ट्रेंड में चला जाएगा। अगर यही बड़ा सा रहेगा ग्रीन, अगर ये रेड कैंडल को खा लिया, कैसा कैंडल को खा लिया, रेड कैंडल को अगर ये खा लिया तो कैसा बन जाएगा, market जो है वो अप चला जाएगा। market क्या जाएगा, अप जाएगा। इनगल्फ मतलब होता ही है खाना, ठीक है। Engulfing pattern, देखिए engulfing pattern के बारे में हम लोग देख रहे हैं। Engulfing pattern जो होता है वो दो टाइप का होता है। पहला bullish engulfing pattern होता है, फिर दूसरा bearish engulfing pattern. देखिए bullish engulfing pattern में क्या होता है, जो कैंडल रेड कैंडल होती है वो ग्रीन कैंडल का छोटा होता है, जो इसका बॉडी पार्ट, ग्रीन कैंडल का जो बॉडी पार्ट है उसके अंदर ये रेड कैंडल बनना चाहिए, ग्रीन कैंडल के अंदर रेड कैंडल बनना चाहिए। इसको क्या बोलते हैं, Engulfing pattern. और देखिए यहाँ पे, यहाँ पे bearish engulfing pattern में क्या होगा कि रेड का, रेड जो है यहाँ पे टिप भी हो सकती है। यहाँ पे देखिए रेड वाला जो कैंडल है उसके बॉडी पार्ट के अंदर कौन बनना चाहिए, ग्रीन वाला कैंडल बनना चाहिए। कौन कैंडल बनना चाहिए, ग्रीन कैंडल। तो इसको बोलेंगे engulfing pattern. ये डाउन ट्रेंड में market, अप ट्रेंड में market सॉरी जा रही है, अब ये डाउन ट्रेंड में कर देगा। इसको बोलते हैं bearish engulfing pattern, bearish engulfing pattern. देखिए bullish engulfing pattern हमेशा डाउन ट्रेंड में आएगा। डाउन ट्रेंड में यहाँ से नीचे जा रही है, नीचे market जा रही है, यहाँ पे engulfing pattern बन गया। Engulfing pattern देखिए यहाँ पे, देखिए ये जो, ये जो रेड है वो ग्रीन के अंदर है, ग्रीन के अंदर है, ग्रीन के बॉडी का अंदर है, इसलिए हम लोग इसको bullish engulfing करेंगे। जब bullish engulfing करते हैं उसके बाद एक, एक और कैंडल का वेट करते हैं, एक और कैंडल का वेट करते हैं जो अप ट्रेंड में जाए। अप ट्रेंड में जब जाएगा तो वो ग्रीन कैंडल जो रेड कैंडल के बाद जो ग्रीन कैंडल बना है उसके लास्ट के थोड़ा सा नीचे हम लोग क्या डालेंगे, Stop loss डालेंगे। कोई कोई इंसान उस पर भी देता है क्योंकि वो रेजिस्टेंस की तरह काम करती है, ठीक है।
अब देखिए यहाँ से अप ट्रेंड चला गया, ठीक है। अब देखिए bearish engulfing pattern, bearish engulfing pattern के बारे में, बियरिश जो है वो अप ट्रेंड में आती है। बियरिश कौन ट्रेंड में आती है? अप ट्रेंड में आती है। और यहाँ देखिए ग्रीन टाइप का कैंडल बना, कैसा कैंडल बना? ग्रीन टाइप का कैंडल, ठीक है। उसके बाद एक रेड कैंडल का कैंडल बना जो कि पूरे ग्रीन टाइप के कैंडल को ढक दिया, ग्रीन टाइप के कैंडल को ढक दिया, ग्रीन टाइप के कैंडल को यहाँ पे ढक दिया। तो यहाँ पे market डाउन की तरफ चला गया। market किसकी तरफ चला गया? डाउन की तरफ चला गया, ठीक है। और यहाँ stop loss कहाँ पड़ेगा? ग्रीन कैंडल के बाद जो रेड कैंडल आएगी, ग्रीन कैंडल के बाद जो रेड कैंडल आएगी उसके बाद हम लोग का stop loss पड़ेगा। ये रेड कैंडल है, रेड कैंडल जहाँ पे लास्ट करती है उसके थोड़ा सा ऊपर दीजिएगा तो ज़्यादा सेफ होगा, ठीक है। यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, stop loss लेके नीचे तक का ट्रेड करेंगे और इसके बाद हम लोग अपना प्रॉफिट निकाल के घर लेके चले जाएंगे, ठीक है। तो ये engulfing pattern हुआ। देखिए यहाँ पे bullish engulfing बना है, यहाँ पे रेड कैंडल है, रेड कैंडल के बाद एक ग्रीन कैंडल बना है, तो मतलब market अप जाएगी। market क्या जाएगी? अप जाएगी। लेकिन उसके पहले dragonfly doji भी बना, dragonfly doji भी एक रिवर्सिबल कैंडल होता है, डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में चेंज कर देता है। तो देखिए दो दो चीज़ अब बन गया है, तो एकदम हंड्रेड एंड टेन परसेंट ये क्या होगा, market अप जाएगी, market अप जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए bullish engulfing डाउन ट्रेंड है, अप ट्रेंड में कन्वर्ट कर दिया, इनगल्फ कर दिया। ये engulfing candle है, ये देखिए engulfing जो ग्रीन कैंडल है वो रेड कैंडल को ढक दिया, ग्रीन कैंडल है वो रेड कैंडल को ढक दिया, मतलब इनगल्फ कर गया है, ठीक है। आगे देखिए हम लोग करते हैं, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी engulfing candle बना है, यहाँ पे देखिए engulfing candle बना है, bullish engulfing बना है और सपोर्ट के पास engulfing बने मतलब market अप जाएगी। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए engulfing candle बना है, ये engulfing देखिए bearish engulfing है, ये देख रहे हैं यहाँ ग्रीन कैंडल है, ग्रीन कैंडल को रेड कैंडल ढक दिया, मतलब इनगल्फ कर गया है। तो market हमेशा ये क्या जाएगी, डाउन की तरफ जाएगी, market क्या जाएगी, डाउन की तरफ जाएगी, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे, यहाँ पे bullish engulfing है, bullish engulfing हमेशा market को अप करेगी, यहाँ पे भी देखिए अप की है market को, ठीक है। यहाँ देखिए bearish engulfing है, bearish engulfing है, market को क्या ले गई, नीचे की तरफ ले गई, डाउन ट्रेंड में, ठीक है। तो आज हम लोग बियरिश और bullish engulfing के बारे में समझ गए हैं। अब आगे धीरे धीरे मैं आप लोग को दूसरे कैंडल के बारे में बताऊंगा, उसके बाद stop loss बताऊंगा। इस चैनल पे आप लोग को बेसिक टू एडवांस पूरा फ्री में वीडियो मिलेगा। इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें। Thank you.